आप सभी साथियों का स्वागत है। मैं अरविंद सक्सेना बोल रहा हूँ। साधना जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और उसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये एक वीडियो जो है इसमें मैं BAGLAMUKHI Rahasya जो है उनके बारे में कुछ चर्चा करूँगा और जो BAGLAMUKHI Rahasya में कई ऐसे पॉइंट्स होते हैं कि जो कि बहुत ही आवश्यक होते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है साधकों को वो उसके बारे में जानकारी नहीं होती। लेकिन ये बगलामुखी साधना जो कि महाविद्या साधना है और दस महाविद्याओं में इनका आठवां नंबर है, आठवीं महाविद्या है और ये स्तंभन शक्ति जो है ये स्तंभन की शक्ति है। इनके बारे में मालूम होना चाहिए क्योंकि बहुत इनके प्रयोग करे जाते हैं। प्रयोग क्या करे जाते हैं? दुष्प्रयोग करे जाते हैं, यानी कि मिसयूज़ ज़्यादा किया जाता है इसका। और फिर उसका मिसयूज़ करने से जो होता है वो शॉर्ट टर्म गेन्स के लिए करा का प्रयास होता है, लेकिन उससे लॉन्ग टर्म लॉसेज होते हैं। ये बातें मैंने कई वीडियो में बताई हैं। तो इसलिए बगलामुखी साधना को <clears throat> केवल एक पार्ट से नहीं समझना चाहिए कि बस एक हम अपनी मनोकामना पूर्ति के लिए प्रयोग कर लें, तो वो ठीक नहीं बात होती, क्योंकि महाविद्या साधना जो होती हैं वो उनके प्रयोग की जो पात्रता होती है वो पात्रता होती है उन्हीं व्यक्तियों के पास में जो कि लंबे समय तक महाविद्या साधना की उपासना कर रहे हैं और परमानेंट तरीके से कर रहे हैं, यानी माँ को माँ BAGLAMUKhi को माँ मान के उनकी नित्य आराधना करते हो, वो विशेष परिस्थिति में अपने लिए स्वयं में प्रयोग कुछ कर सकते हैं, बाकी लोग नहीं कर सकते। दूसरे के लिए अगर वो व्यक्ति करना भी चाहें जो कि महाविद्या की साधना कर रहे हैं तो भी उनको बहुत ही केयरफुल होकर और दूसरों का ध्यान रखते हुए कि किस परिस्थिति में हमको महाविद्या साधना या महाविद्या की साधना का प्रयोग करना है किसी के लिए, रक्षा के लिए, तो वो कर सकता है। लेकिन वो बहुत ही एक ऐसा विषय हो जाएगा जिसमें कि उसको बहुत ही सचेत रहना चाहिए और 99.99% केस में उसको किसी के लिए भी नहीं करना चाहिए। अपनी रक्षा के लिए उसको करने की आवश्यकता इसलिए नहीं रहती क्योंकि वो लगातार माँ माँ बगलामुखी की साधना कर रहा है, माँ बगलामुखी वैसे ही उसको प्रोटेक्शन दे देती है, रक्षा करती ही रहती हैं, इसलिए उसको प्रयोग करने की क्या आवश्यकता है, ये बात ध्यान रखना है। मैं जो मैंने कुछ वीडियोस बने हुए हैं माँ बगलामुखी पे, आपको जो प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे और जो कि आपको जहाँ पे माँ विद्याएं साधना है, माँ काली तारा बगलामुखी धुमावती, उन उन प्लेलिस्ट में देखिएगा, आपको माँ विद्या साधना में दस माँ विद्या साधना में मिलती चली जाएंगी आपको। फिर भी दो सौ बारह नंबर का वीडियो देखेंगे, बगलामुखी साधना रहस्य दस महाविद्या, और तीन सौ सत्तर नंबर का थ्री सेवेंटी सेवन बगलामुखी यज्ञ साम, सामग्री विधि जरूर देखिएगा। और तीन सौ पचासी नंबर का बगलामुखी पीठ के बारे में मैंने कुछ जानकारियाँ दी हैं। और ये तीन चार सौ दस नंबर का जो वीडियो है BAGLAMUKHI Rahasya अथर्वा सूत्र वलगा वल्गामुखी पी, पीता कला, ये देखने का जरूर प्रयास करें क्योंकि ये जो वीडियो है इसमें अथर्वा सूक्त के बारे में बताया है। अथर्वा सूत्र सूत्र मतलब धागा, ये प्राण सूक्त होता है। अथर्वा सूत्र एक प्रकार का प्राण सूत्र होता है जो कि तेज होता है, जो कि शरीर, प्राणियों के शरीर से निकलता है। यह शक्ति सूत्र होता है और इस अथर्वा सूत्र रूपा महाशक्ति का नाम वल्गामुखी है। अभी जो वल्गा शब्द आता है, ये आपको जो वैदिक ग्रंथों में मिलेगा। और उसी जो वल्गा जो शब्द है, जो कि नाम जो वैदिक ग्रंथों में यानी निगम में है, वही आगम जब तंत्र में, आगम जो ग्रंथ होंगे या तंत्र में, उसको वल्गा को बगला में बदल, नाम बदल जाता है, उसको बगला नाम से जानते हैं। ये एक है वीडियो नंबर 410 में भी मैंने बताई हुई बात। अब कोई भी चीज़ को, विद्या को समझना है तो ध्यान रखें कि महाविद्या को साधना को समझने के लिए सिद्धांत पक्ष समझना चाहिए, फिर उसका जो है उसको साधना पक्ष समझना चाहिए, कैसे करा जाता है, और प्रिकॉशन समझना चाहिए। कोई भी महाविद्या हो, वो महाविद्याओं की क्षमता ये होती है कि किसी भी तरीके की परिस्थितियों को उसको जो है अपने जो साधक के पक्ष में उसको बदल देती हैं। वो चाहे कोई भी महाविद्या करो, ये ज़रूरी नहीं कि बगलामुखी साधना हो या कोई भी महाविद्या हो, लेकिन उसके लिए सब कुछ समझने के लिए जो भी ये है, बहुत ही केयरफुल होकर समझना चाहिए कि हमारा समय कैसा चल रहा है। यदि हमको समय के बारे में जानकारी नहीं है तो हम किसी भी महाविद्या को ठीक से समझ भी नहीं पाएंगे, क्योंकि महाविद्या की साधना को समझने के लिए हमको समय को भी समझना पड़ेगा और उसके हिसाब से हमको विचार भी करना पड़ेगा कि हमको कौन सी महाविद्या हमारे लिए उपयोगी समय हो सकती है। लेकिन जो भी महाविद्या करनी हो उसके लिए समय को, या कोई भी साधना करनी हो उसके लिए समय को जरूर अनिवार्य रूप से समझना चाहिए। समय के लिए मेरे वीडियो बने हुए हैं। दो सौ सत्ताईस नंबर का कली बाधा असुर असुर वाली प्लेस देखिएगा। एक सौ पचानवे नंबर का राक्षसों द्वारा भक्षण, पुण्य स्वभाव का भक्षण करते हैं। और दो सौ सत्तावन नंबर का गलत मंत्र के खतरे। दो सौ छत्तीस नंबर का सहसा विश्वास आज के समय में नहीं किसी इंफॉर्मेशन पे या व्यक्ति पे करना चाहिए, नहीं तो अनिष्ट का प्रवेश होता है। दो सौ तेईस नंबर का अनिष्ट और शुभ का प्रवेश किन कारणों से होता है, ये आपको मिलेंगे प्लेलिस्ट में खतरे, डेंजरस ट्रैप्स। और इसमें कुछ और वीडियो मिलेंगे जो कि बहुत महत्वपूर्ण है, जिसमें कि जिनसे भी हमको बचना चाहिए, वह है तीन सौ छः, तीन सौ आठ और तीन सौ सत्ताईस नंबर के वीडियो मिलेंगे। अपूर्ण गुरु, अपूर्ण गुरु एक बहुत बड़ी समस्या होते हैं। वो हमेशा जो है, जो वहाँ पे अगर कोई व्यक्ति या कोई कहना कोई साधक पहुँच गया तो वो उसको गलत दिशा में ही ले जाएंगे, क्योंकि उनको अपूर्ण है, वो उनको ज्ञान तो पूरा हुआ नहीं है अभी भी। और क्यों गुरु बन गए उनको यही नहीं पता है। गुरु, सच्चे गुरु कौन होते हैं उनके बारे में उनको डेफिनेशन ही नहीं पता है कि जो गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वरा गुरु साक्षात पर ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः, यानी कि जो ब्रह्मा विष्णु महेश तीनों के स्तरों का भेदन करता हुआ और उसके बाद किस स्तर पहुंच जाएगा, ये बात मैंने पंचमुंडी आसन वाले रहस्य में बताई है, नमुंडी आसन वाले रहस्य में बताई है। इतना भेदन करने वाला योगी जिसकी इतना इतना भेदन कर लेगा उसकी पूर्ण रूप से जो है कुंडली जागृत हो जाएगी, वही सच्चा गुरु बनता है यदि उसको दिव्य माँ आज्ञा दें तो। लेकिन अगर कोई अब जो इस लेवल में क्रॉस ही नहीं किया, किसी ने एक छोटा सा लेवल भी नहीं, संसार के लेवल को भी क्रॉस नहीं कर पाया है और अपने मन में आके बस उसने गुरु बनने की सोच ली, तो अपूर्ण गुरु की श्रेणी में खड़ा हो जाता है वो। ये सब बातें आपको तीन सौ छः, तीन सौ आठ, तीन सौ सत्ताईस नंबर मिलेंगी। तो अपूर्ण है तो उसका पूर्णता है नहीं, न ज्ञान की पूर्णता, शास्त्र पढ़े नहीं होंगे, पढ़े होते तो कभी भी अगर शास्त्र किसी ने पढ़ लिए, थोड़े से भी कुछ पढ़ लिए, तो कम से कम वो गुरु नहीं बनेगा।
ये ध्यान रखिए, वो गुरु नहीं बनेगा। अगर पूर्णता जब तक नहीं आएगी वो समझ जाएगा कि मैं जब पूर्णता है ही नहीं तो मैं क्यों गुरु बनूंगा। उसी तरीके जब वो गुरु भी नहीं बनेगा तो वो फिर दूसरों का मार्गदर्शन क्यों करेगा वो। तो तीन सौ सत्ताईस नंबर का जो अपूर्ण मार्गदर्शन जो कि विभिन्न प्रकार के जो होते हैं कि स्पिरिचुअल एडवाइज़र, कोच, ये वो, तो ये सारे के सारे जो भी होते हैं ये कि शास्त्रों जब नहीं पढ़ेंगे ऊट पटांग तरीके से कहीं से भी किसी भी किसी चीज़ को जो एक किसी का सर किसी का पैर जोड़ के एक अपनी आइडियोलॉजी बना लिया कि लाखों मंत्रों का जो है इसका लाभ मिल जाएगा, ये लाभ मिल जाएगा, नहीं, भय और लालच का एक कॉम्बिनेशन बना के उसके बाद जो है अपूर्ण जो है मार्गदर्शन करने पहुंच गया। वहाँ पे अगर कोई व्यक्ति या सही साधक चला गया तो भटक जाएगा। ये बहुत ही एक बहुत ही बड़ा ट्रैप होता है। ये सब आपको मिलेंगे, डेंजर से ट्रैप्स में मिलेंगे, बहुत सारे और भी हैं, जैसे कि पेड सर्विसेज वाले हैं, तीन सौ चौंसठ नंबर पैसा दे के या ले के ना साधना करनी चाहिए ना करानी चाहिए, ये इनसे भी बचना चाहिए। जादू टोनों से बचना चाहिए और टोने टोटके से बचना चाहिए। झाड़ फूँक वाले वीडियो मेरे बने हुए हैं, इनसे बचना चाहिए। तीन सौ दो नंबर का वीडियो देखिएगा तो करना क्या है, शास्त्रों की शरण में रहना है, कहीं और जाना नहीं है, तब बच जाएंगे। वही एक हमारा सहारा है। अथर्वशीर्ष वाले वीडियोज़ मेरे देखिएगा, उपनिषद में पड़े हुए हैं, और तीन सौ बारह नंबर का घर की ऊर्जा का संतुलन देखिएगा। ये बैकग्राउंड जरूर मालूम होनी चाहिए। अगर ये अप्लाइड पार्ट्स नहीं मालूम है तो इस वीडियो का भी क्या महत्व है। केवल मैं इन्फॉर्मेशन दे के यहाँ पे चला जाऊँ कि भाई ये चीज़ होती है और ये हो गया, तो उससे लाभ क्या हुआ किसी भी साधक का। और आज के समय में समय अगर को बर्बाद कर दिया, वैसे भी जीवन कम है, उसमें भी बर्बाद कर लो, अभी कितने तो ऐसे भी ट्वेंटीज़ में थर्टीज़ में लोग नहीं कर पाते, बहुत लेट में जाके सोचते हैं कि चलो कुछ जीवन में धक्के खा के फिर समझ में आ रही है कि यह परेशानी आ रही है कुछ, या किसी और वजह से दिमाग में आया तो कि चलो कुछ ज्ञान प्राप्त कर लिया जाए, कुछ जीवन सुधार लिया जाए, लेकिन तब तक बहुत समय निकल जाता है। और इसलिए समय इसको इसको व्यर्थ नहीं करना है। अपना शास्त्रों पर केंद्रित अगर जितना जल्दी हो जाएंगे उतना अच्छा रहेगा। जो बातें हैं उसको अप्लाइड जरूर देखें। अगर हमारे पास अप्लाइड एप्लीकेशन पार्ट नहीं है, यानी कि सिद्धांत पक्ष है उसके बाद अप्लाइड नहीं है, तो वो नॉलेज हमारे लिए बेकार है। क्योंकि अप्लाइड पार्ट में भी वो होना चाहिए कि जो वही जो दुखों का हमारा अंत कर दिया वो ब्रह्म विद्या होती है। ब्रह्म विद्या को मिलेगी शास्त्रों के अलावा कहीं नहीं मिलेगी, ये ध्यान रखना है। और या बहुत ही बहुत ही उच्च कोटि के सच्चे योगी होंगे तो मिलेगी, लेकिन उसमें फिल्टर आउट करना बहुत मुश्किल काम है। एक मेरा शायद वीडियो बना भी हुआ है कि जो है जो सच्चे योगी होते हैं या सिद्धों की खोज नहीं करनी चाहिए। तीन सौ इकतालीस नंबर का सिद्धों की खोज नहीं करनी चाहिए, यहाँ पे जाना नहीं चाहिए, तो बहुत सारे खतरे होते हैं। आप देखेंगे तो वीडियो समझ में आएगा। किसी की खोज क्यों करो, अपनी खोज करो, अपनी खोज करनी है, दिमाग की खोज कर लो। उसी कड़ी में इसी बैकग्राउंड में आपको माँ बगलामुखी के बारे में जो मैंने रहस्य के बारे में बहुत सारी बातें बताई, उनको आप देखने का प्रयास करें। इस वीडियो में मैं आपको माँ बगलामुखी के कुछ और तथ्यों के बारे में बता रहा बताना जा रहा हूँ। माँ बगलामुखी जो है वो स्वर्ण सिंहासन बैठी हुई हैं, सिर पर सोने का उनका जो मुकुट है, पीत वर्ण है, उनकी स्वर्ण कांति है, पीत वस्त्र है और पीत आभूषण है जो, और पीत पुष्प है जिसमें उनका श्रृंगार हुआ है, और जिसमें कि स्वर्ण चंपा जो है उनकी माला जो है उनके गले में पड़ी होती है।
Swarna Champa Mala जो धारण करती हैं। ये जो होता है, इसका मतलब होता है संपूर्ण मातृकाओं को धारण करने वाली कुंडली शक्ति। और उनके बाएँ हाथ से जो है दुष्ट की जीभ खींच रही होती है और दाएँ हाथ से जो एक गदा के द्वारा दुष्ट के मस्तक पर प्रहार कर रही होती है और उनको और उनके तीन नेत्र होते हैं। तो जो बाएँ हाथ से दुष्ट की जीभ खींच रही होती है, जीभ का जो मतलब होता है, वो मैंने बताया कि गलत वाणी जो होती है, दुष्ट की जीभ का मतलब असत्य, गाली, घृणा, क्रोध, ये सब करना और फैलाना, निगेटिव थॉट्स या निगेटिव एक्शन, इन सबों के बारे में सोचना या करना, उन सबों को ये जो है उनका स्तंभन कर देती है, उनको रोक देती हैं। और जब तक इनका स्तंभन नहीं होगा तब तक आध्यात्मिक उन्नति कुछ नहीं हो सकती। दिल में घृणा भरी हुई हो, घृणा फैला रहे हो, झूठ बोल रहे हो, गाली दे रहे हो, हिंसा की बात सोच रहे हो, कर रहे हो, तो वो मतलब आध्यात्मिक क्या आध्यात्मिक उन्नति की निशानी नहीं है, वो नीचे पतन की निशानी होता है। यानी कि वो अभी संसार के लेवल में ही है, ए बी सी डी है, यानी कि कोई साधना कोई भी कुछ कर रहा होगा वो सिर्फ कर्मकांड के रूप में या ऊपरी पक्ष के रूप में कर रहा होगा, अभी जरा सा भी एक इंच भी अंदर वो गहराई से सूक्ष्म रूप में नहीं गया होगा। यानी इस स्थूल शरीर के अंदर में जो सूक्ष्म शरीर होता है उसमें भी उसकी गति बिल्कुल शून्य होगी और निगेटिव जा रहा होगा। ज़्यादा घृणा के वो जाल में फंसेगा या झूठ के जाल में फंसेगा, सत्य के जाल में फंसेगा, भय और लालच में फंसेगा, तो क्या होगा कि वो और नीचे की तरफ गिरता चला जाएगा और नीचे जैसे उसका बॉटम आता चला जाएगा, पशु योनि की तरफ चलता चला जाएगा। ये इसको इसलिए उस परिस्थिति को रोकने के लिए माँ बगलामुखी की साधना बड़ी इंपॉर्टेंट होती है। यदि कोई व्यक्ति या कोई साधक ऐसी परिस्थिति में फंस गया हो तो पहले तो प्रयत्न करना चाहिए ये सब ना करो, लेकिन अगर मान लीजिए नहीं हो पा रहा, उसको परिस्थितियाँ ऐसी बन रही हो, कुछ ऐसी बातें हो रही हो उसके साथ में कि आसुरी शक्ति ने उसको इतना विवश कर दिया, उसको ऐसा घना जाल उसके चारों बना दिया हो, तो उसको माँ बगलामुखी की साधना अवश्य करनी चाहिए। तो इसमें जो होता है, जो जीभ के बारे में मैंने बताया, ये स्तंभनकारी शक्ति हैं जो कि माँ तो क्या करती हैं, जो ये इनका मतलब होता है जो इन थॉट्स हैं, स्पीच हैं, एक्शन, उनका स्तंभन कर देती हैं। इनकी विद्या को ब्रह्मास्त्र इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये ब्रह्म ज्ञान की शक्ति, ब्रह्म ज्ञान की शक्ति देती हैं, जो कि सारे संदेह और संघर्ष और विवाद को समाप्त कर देती है। विवाद अपने अंदर ही हो रहा है, जब अपने अंदर ही होगा, मन शांत रहेगा, इधर उधर की बात करेगा, अनस्टेबल रहेगा, तो उसको रोकने की स्तंभन शक्ति है ये। अब इसमें जो महाबगलामुखी जो है, जितने भी आंतरिक और बाह्य शत्रु होते हैं उनका स्तंभन कर देती है। मान लीजिए कि आंतरिक शत्रु हैं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, भय, घृणा, जुगुप्सा, उनका स्तंभन तो करेंगी, बाकी आसुरी शक्तियाँ बहुत सा आक्रमण जो कर देती हैं कहीं से भी, चाहे किसी भी व्यक्ति के रूप में आके या किसी भी तरीके से अदृश्य रूप से भी कर सकती हैं, उनका भी स्तंभन ये कर देती है। और <clears throat> जो माँ बगलामुखी है, जो इनकी जीभ खींचने का एक दूसरा एक और इसके अंदर में एक मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि ये जो इनका एक्सप्लेनेशन ये है कि जो जीप खींची जाती है तो जीप का मतलब क्या होता है? जीप से जब खींचा जा रहा है तो जीप का जो मूल होता है उसमें एक तेजस लिंग होता है, उसको इंद्र योनि कहते हैं। उस INDRA YONI का जो भी ध्यान करता है उसको INDRA YONI VIDYA कहते हैं, उस, उस ध्यान करने को INDRA YONI VIDYA कहते हैं। तो इनकी उपासना INDRA YONI VIDYA द्वारा भी होती है। ये तो जीप खींचने वाला एक आपको दूसरा एक्सप्लेनेशन बता रहा हूँ, शायद बहुत ही रेयर बात होगी जो कि मैं शायद शायद इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बता रहा हूँ। वैसे ये सारे वीडियोज़ बड़े इंपॉर्टेंट हैं इस चैनल के, देखने का प्रयास करें। बीस पच्चीस वीडियो देखने में भी समझ में बात आ जाएगी कि साधनात्मक जो जानकारियाँ हैं और कितना अपना एक विस्तार समझ में आ जाएगा, गहराई समझ में आ जाएगी और ये लग जाएगा हाँ मैं कुछ अपने आप जीवन में कर सकता हूँ, कि इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। एक वीडियो नंबर एक सौ अट्ठावन नंबर वाला जरूर देख लीजिएगा, संसार का सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति स्वयं साधक, उसको स्वयं में स्वाध्याय करना चाहिए, स्वयं में ही अपनी साधनाएं घर में करनी चाहिए, इतना ही पर्याप्त है। बस सही साधना है, शास्त्रों पर केंद्रित रहना चाहिए। आज के समय में यही सबसे सुरक्षित मार्ग है। बाकी माँ बगलामुखी जो है, इनके मस्त, मस्तक के ऊपर में जो है चंद्रमा की स्थिति होती है। ये चंद्रमा की स्थिति मस्तक में होने का मतलब होता है ये षोडश कलामयी नाद शक्ति, सोलह कलाएं होती हैं। उसके बारे में यहाँ पे विशेष चर्चा और नहीं करूँगा क्योंकि वीडियो बहुत विशेष भी हो जाएगा, बहुत टेक्निकल भी हो जाएगा, इसलिए अभी किसी और वीडियो में बनाने का प्रयास करूँगा क्योंकि ये बहुत ही गूढ़ वाली बातें, गूढ़ विद्या होती है, गूढ़ रहस्य होते हैं, इनको थोड़ा सा सम, समझाना भी बहुत मुश्किल होता है। खुद समझ में आना एक अलग बात है, दूसरे को समझाना बहुत दूसरी बात हो जाती है। फिर भी मैं प्रयास करूँगा कभी आगे। और माँ बगलामुखी जो है, इनका जो लोक है Pitra Yan के मार्ग में है। और इसमें योग की दृष्टि से अगर देखा जाए तो जो माँ बगलामुखी, इनकी इस जो स्तंभन शक्ति का तात्पर्य कुंभक से होता है। इसमें कि आंतरिक कुंभक का मतलब है आंतरिक वायु का चलने को रोकना या वायु स्तंभन कर देना अपना। अब ये जो योग की बातें हैं, ये अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ मैं योग की बात बता रहा हूँ और मैं यहाँ पे मंत्रात्मक बातें भी बता रहा हूँ। तो देखिए, चाहे किसी भी मार्ग से जाएंगे, सिम्टम्स करीब करीब सेम से सेम ही सेम रहेंगे। मार्ग तो सबका एक ही है। कोई ये, ये हो सकता है कि भाई एक रूट, रूट्स में फ़र्क हो सकता है, लेकिन जो शरीर के अंदर में जो चेंजेस होंगे वो तो कॉमन हो जाएंगे ना। जैसे कि आप माँ बगलामुखी मंत्र करेगा तो उसमें कुंभक वाली स्थिति आएगी आएगी। जो वो मैंने बात बताई अभी INDRA YONI VIDYA वाली बात, मंत्र करेगा उसको नहीं भी पता होगा तो भी उसको अपने को जैसे जीभ के जो उसके जीभ के मूल में उसको कुछ लगेगा कि वहाँ पे अपने आप ध्यान जाने लग जाएगा उसका। ये सब बातें भी होने लगे, ये सब लक्षण भी होते हैं कि हम महाविद्या साधना जो बगलामुखी कर रहे हैं उसमें हम सही चल रहे हैं। इसलिए भी मैंने ये वीडियो में ये डालने का प्रयास किया कि ये, ये मतलब योग की दृष्टि से भी क्या देखा जाए। लेकिन क्या है कि कोई भी चीज़ हो, हम यंत्र भी रखें सामने, चित्र भी रखें और साधना कर रहे हों, मंत्रात्मा कर रहे हो, चाहे योग से कर रहे हो, तो वो सारी की सारी चीज़ें उससे हमको सिम्टम्स चेक करते रहना चाहिए। हम ऊपर जा रहे हैं नीचे जा रहे हैं। ऊपर जा रहे होंगे कि तो मतलब ये हुआ कि हमारे में आध्यात्मिक चेतना का विकास होगा, तो काम क्रोध लोभ मोह भय घृणा गुस्सा वैसे ही कम होते चले जाएंगे अपने आप। और अगर विकास नहीं हो रहा होगा, हम नीचे गिर रहे होंगे तो ये चीज़ बढ़ती चली जाएंगी। एक बेसिक इंडिकेटर है थंब रूल की तरीके से इसको देखना चाहिए। बाकी जो मैंने बातें आपको इसमें वीडियो में बताई, बगला बकरी साधना रहस्य में Shashank के बारे में बताया, Swarna Champa के माला के बारे में बताया जो ग्रहण करती हैं, अपने धारण करती हैं, और INDRA YONI VIDYA के बारे में बताया, Pitra Yan के बारे में बताया, Kumbhak के बारे में बताया। इनको और जो पिछले वीडियो है जो 410 नंबर का BAGLAMUKHI Rahasya, अथर्वा सूत्र, वल्गामुखी, ये वाला ये वीडियो को भी दोनों को कंबाइन करके भी देखने का प्रयास करें, अन्य वीडियो को भी, तो बहुत ही एक विशेष जानकारियाँ आपको जो है बगलामुखी माँ के बारे में या बगलामुखी महाविद्या के बारे में मिलेंगी। और एक कन्विक्शन भी मजबूत होगा कि माँ बगलामुखी कौन होती हैं और उस किस प्रकार से जो है हमको उनकी साधना करनी चाहिए और कौन से प्रिकॉशन रखने चाहिए। विशेष रूप से किसी भी प्रयोग विद्या में या प्रयोग में नहीं पड़ना चाहिए। कोई पैकेट ला के और उस तरीके की माला रख के उनसे 2 दिन 4 दिन 5 दिन के प्रयोग करके उनको विसर्जन कर देना, ये सब नहीं करना चाहिए। इनकी लगातार सतत सतत साधना जो कर पाए उसी को ही इन महाविद्याओं साधना में प्रवेश करना चाहिए। ये एक बात समझनी चाहिए, क्योंकि ये दिव्य माँ का रूप है और इनको माँ मानते हुए इनकी जैसे कहते हैं कि हम साधना भी कर रहे हो और सेवा के रूप में हो रही है, और उसके बाद वो अपने आप में सारी चीज़ों को करती है, उसके आगे जो है फिर प्रयोग करने की आवश्यकता नहीं रहती। यदि कोई बहुत ही परेशान व्यक्ति हो, मैंने किसी वीडियो में पहले बताया हुआ है बगलामुखी में, और किसी दूसरे को पैसे दे के और साधना इत्यादि बगलामुखी सोचता है उसको नहीं करना चाहिए, नहीं तो वो और भी शॉर्ट टर्म गेन्स हो सकते, अगर मान लीजिए हो भी जाए तो लॉन्ग टर्म लॉसेज हो सकते हैं, उसको विपरीत फल मिल सकता है, कर्मों में विकृति आ सकती है। उससे अच्छा है कि घर में माँ बगलामुखी का चित्र रखे, उनके सामने पीत वस्त्र पहन के पीले आसन पे बैठ के और जो भी अगरबत्ती जला के, धूपबत्ती जला के और अपना दिया जला के उनका जो है केवल पाठ भी छोटा भी जो भी जो भी समझ में आए उसको कुछ पाठ करते रहना चाहिए। बहुत बड़े बड़े क्लिष्ट मंत्र और ये सब वो बातें नहीं करनी चाहिए, वो एक अलग ही विषय हो जाएगा। उसके बारे में वीडियोज़ मेरे कुछ ना कुछ ज़रूर आ रहे हैं, उसके अंदर में विशेष रूप से आप 408 नंबर का वीडियो देखिएगा, शक्ति साधना का प्रवेश द्वार भाग एक, गंगा शिव रहस्य, पाप पवित्रीकरण, विघ्न पितर, ये जरूर देखें। ये प्रवेश करने के शक्ति साधना का जो भी प्रवेश करने के इच्छुक हो, शक्ति साधना करना चाहते हैं, उनके लिए बेसिक वीडियो के तरीके से मैंने एक बनाया है और उस सीरीज़ में कुछ और वीडियोज़ भी आएंगे, लेकिन वो पहला पार्ट जरूर देखिएगा। वीडियो नंबर यह है 408। तो इससे भी समझ में आया कि तभी सब करते हुए तब बगलामुखी साधना में शॉर्ट साधना भी करी जाए तो भी बहुत सारे जो होते हैं शत्रुओं का स्तंभन अपने आप होता है, परेशानियों का स्तंभन अपने आप होता है। उसमें किसी के पास जाने की जरूरत नहीं है, घर में ही विशेष रूप से साधनाएं हो सकती हैं। ये आप 312 नंबर का भी वीडियो जरूर देख लीजिएगा। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारियाँ अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।